नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AMKAY CLASSES में। फाइनेंस अकाउंट Assistant और सब इंस्पेक्टर के लिए पढ़ रहे थे। साइंस का लेक्चर नंबर सिक्स है ये। Conservation of momentum and gravitation के बारे में पढ़ेंगे। लेक्चर शुरू करने से पहले पिछली वीडियो के आपको कुछ सवाल दूंगा। Force of friction required to overcome friction at instant is called, उसको क्या बोलते हैं। अगला सवाल है, which type of friction take less surface area during motion. What is tribometer? SI unit of momentum, which is not the example of non-contact forces. ये हैं कुछ सवाल, इनके जवाब आपको पिछली वीडियो में मिलेंगे और अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी, देखिए उसको। और आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे अबाउट Conservation of Momentum। इसकी इंट्रोडक्शन हमने पिछली वीडियो में पढ़ी थी, आज फिर से इसको पढ़ेंगे, अबाउट इसके बारे में हम सीखेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम इसका। Conservation of Momentum क्या होता है दोस्तों? If an object is moving, अगर कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो उसके साथ मास और मोशन दोनों होता है। बिना मास के कोई ऑब्जेक्ट नहीं होता, तो मास और मोशन दोनों चलते हैं, तो उसी को हम मोमेंटम कहते हैं। The amount of momentum that an object has is dependent upon, किसके ऊपर डिपेंड करता है? दो वेरिएबल के ऊपर डिपेंड करता है। एक कि वो कितना फास्ट चल रहा है, ऑब्जेक्ट कितना जल्दी चल रहा है, और उसका वेट कितना है। मतलब कि दो वेरिएबल कौन से हो गए, एक हो गया मास और वेलोसिटी। तो इसका जो हमारा फॉर्मूला बनता है वो है mass momentum equals to mass into velocity. Mass into velocity आता है क्योंकि अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है तो उसका वेट भी होगा, मास भी होगा और वेलोसिटी भी होगा। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। ये Conservation of Momentum के बारे में बताया हुआ है। देखिए, जब कोई ऑब्जेक्ट्स, दो ऑब्जेक्ट होते हैं, अगर ये हमारा ऑब्जेक्ट है ए और ये बी ऑब्जेक्ट है, ये ए ऑब्जेक्ट है और ये बी ऑब्जेक्ट है, इसमें क्या है, इसकी वेलोसिटी यू ए है। क्या है इसकी वेलोसिटी? यू ए, और इसकी वेलोसिटी यू बी है। तो क्या होगा, जब ये दोनों कोलाइड होंगे ए और बी, तो इनकी जो फोर्स होंगी, है ना, फोर्सेस होंगी, वो दोनों एक दूसरे के साथ टकराएंगी। अगर फोर्स ज़्यादा होगी किसकी, F A B, F A object की, तो क्या होगा, ये दोनों ऑब्जेक्ट आगे की तरफ मूव करना शुरू हो जाएंगे। अगर वही उल्टा, अगर बी की फोर्स ज़्यादा होगी, बी की फोर्स अगर ज़्यादा होगी तो क्या होगा, ये ऑब्जेक्ट इस तरफ मूव करना शुरू कर देंगे, है ना। अगर दोनों की जो फोर्स है वो दोनों की फोर्स अगर बराबर होगी, इक्वल होगी, या मोमेंटम बोलें, मोमेंटम अगर इक्वल होगा तो वो ऑब्जेक्ट दोनों वहीं के वहीं खड़े रह जाएंगे। ठीक है, और यही यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके जो यूनिट्स हैं केजी मीटर पर सेकंड आते हैं, क्योंकि और मोमेंटम को डिनोट करते हैं लोअर केस ऑफ पी, ठीक है। पी का जो लोअर केस होता है फिजिक्स में वो मोमेंटम को शो करता है और एम वी इसका फॉर्मूला है, ठीक है दोस्तों। आगे देखते हैं Conservation of Momentum. मैंने क्या बताया आपको, फंडामेंटल लॉ है फिजिक्स का which state that momentum of a system is constant. किसी भी सिस्टम का जो मोमेंटम होता है वो कांस्टेंट होता है अगर उसके बाहर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगती तब। तो जो ये हमारा Conservation of Momentum है, ये हमारा first law of Newton first law भी फॉलो करता है, जिसको हम लॉ ऑफ इनर्शिया बोलते हैं कि an object remains at rest और in motion unless और until any external force act upon it. ये हमारा फर्स्ट लॉ होता है। और ये जब कोलिजन है ना, जब कोलिजन नहीं हुआ था ऑब्जेक्ट, तो वो दोनों क्या कर रहे थे, ऑब्जेक्ट अपनी इक्वल स्पीड में चल रहे थे जिस वेलोसिटी में उनको चलाया जा रहा था। जैसे ही उन दोनों के ऊपर क्या हुआ, देखो अभी इसमें जैसे कि मैंने बताया इसमें तीनों लॉ एक्ट करते हैं। तो जब वो दोनों ऑब्जेक्ट टकराए तो क्या हुआ, मोमेंटम जो उनका था वो किस में कन्वर्ट हुआ, फोर्स में। Second law of Newton's law क्या बोलता है कि, आ, कि change in momentum is directly proportional to the force applied. तो जितनी उनकी फोर्स थी है ना, अगर उनकी बराबर फोर्स होगी तो वो वहीं पे रुक जाएँगे, है ना। तो फोर्स मोमेंटम किस क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है फोर्स के। तो एफ ए, फिर मैंने आपको एग्जांपल लेके समझाया है यहाँ पे क्या, अगर जो फोर्स होगी और एक ऑब्जेक्ट की ज़्यादा होगी और उसी तरफ मोशन होगा जिस तरफ फोर्स ज़्यादा होगी, मतलब कि चेंज इन मोमेंटम जिस तरफ ज़्यादा होगा, अगर इस तरफ ज़्यादा होगा तो मोशन इस तरफ होगी, ठीक है दोस्तों। यही मैंने आपको लिख के समझाया हुआ है, इतना कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं होती दोस्तों। आपको ये जो मोमेंटम की जो क्वांटिटी यूनिट्स वगैरह हैं ये याद रखनी है, स्टैंडर्ड यूनिट याद रखने हैं और न्यूटन्स लॉ वगैरह याद रखने हैं, ठीक है। सब कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं होगी और वैसे भी मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा आपको रीड करने के लिए, ठीक है। अभी वही जो मैंने आपको बताया कि every action equal and opposite reaction भी इसमें लगेगा, हमारा थर्ड लॉ, ठीक है। क्योंकि जब अगर ऑब्जेक्ट एक दूसरे से टकरा रहे हैं, ठीक है, तो क्या होगा, अगर दोनों की फोर्स बराबर होगी वो रुक जाएंगे, है ना, अगर नहीं होगी तो वो एक तरफ चल जाएगा। और इससे क्या होगा, अगर इसकी फोर्स ज़्यादा है, इसका मतलब इसकी वेलोसिटी या मास ज़्यादा होगा और इसकी वेलोसिटी और मास में भी इस ऑब्जेक्ट के फ़र्क पड़ेगा। अगर वेलोसिटी ज़्यादा होगी तो इस ऑब्जेक्ट के साथ टकराने में टकराने के बाद इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, क्योंकि every action there is equal and opposite reaction, ये हमें पता है। चलिए दोस्तों अभी हम प्रेशर के बारे में पढ़ेंगे। प्रेशर क्या है? प्रेशर फोर्स अपॉन एरिया, कि किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर कितना हम फोर्स लगा रहे हैं, कितने एरिया ऑफ ऑब्जेक्ट में हम फोर्स लगा रहे हैं, उसको हम बोलते हैं प्रेशर। ठीक है, प्रेशर का फॉर्मूला भी यही होता है, फोर्स अपॉन एरिया। और प्रेशर क्या है? The force acting on a unit area, एक यूनिट एरिया में जो फोर्स लगती है उसको हम कहते हैं प्रेशर। ये इसकी डेफिनेशन आ गई आ, हमारे फोर्स अपॉन एरिया। और इसको साइंटिस्ट पास्कल ने किया था, तो इसको हम न्यूटन मीटर भी बोलते हैं और पास्कल भी बोलते हैं। इनके स्टैंडर्ड यूनिट, ऐसा यूनिट जिसको हम कहते हैं पास्कल भी बोल सकते हैं या न्यूटन मीटर भी। न्यूटन मीटर क्यों? क्योंकि फोर्स की यूनिट क्या होता है? न्यूटन होता है, न्यूटन अपॉन एरिया, तो न्यूटन एरिया क्या होता है? मीटर स्क्वायर होता है, तो न्यूटन मीटर स्क्वायर बोलते हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे करते हैं। Act perpendicular on the surface, जो इनकी फोर्स होती है परपेंडिकुलर एक्ट करती है प्रेशर की। क्यों? जब भी आप प्रेशर लगाते हो तो क्या करते हो, उसकी फोर्स आप परपेंडिकुलर लगाओगे, है ना, यही होता है हमेशा। So the smaller the area longer the pressure on the surface of for the same force. तो क्या होगा, अगर आप कम एरिया होगा तो ज़्यादा उसमें प्रेशर लगेगा, अगर आप फोर्स ज़्यादा अप्लाइड कर रहे हो कम एरिया में, जैसे कि नीडल वगैरह का इस्तेमाल करते हैं हम, कहीं पे अगर कोई चीज़ घुसानी हो या हम उसका कील का इस्तेमाल करते हैं, आगे से वो पतली होती है। क्यों? क्योंकि जो हमारी फोर्स है वो क्या लगे, ज़्यादा लगे कम एरिया पे, जिसकी वजह से कील अंदर घुस जाती है ना। अगर वो फ्लैट सरफेस होगा तो वो नहीं घुसेगी। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे क्या बताया हुआ है कि हमारे जो प्रेशर एक्सर्टेड बाय एयर, जो हवा के वजह से जो हमारा प्रेशर होता है उसको बोलते हैं क्या, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। और एटमॉस्फेरिक प्रेशर के जो यूनिट होते हैं वो हंड्रेड वन लाख पास्कल के बराबर होता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। प्रेशर सिर्फ इसमें एयर में ही नहीं होता, हम उसको फ्लूइड्स में भी देखते हैं। फ्लूइड में उसको एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम के हिसाब से देखते हैं। जब हमारे घरों में पानी आता है, अगर धीरे धीरे आए हम बोलते हैं कि कम प्रेशर है, ज़्यादा प्रेशर है। उसका कहने का मतलब क्या है होता है हमारा कि एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम में कम है, है ना, और एनर्जी डेंसिटी कम है। ठीक है, बर्नौली प्रिंसिपल क्या कहता है, ये भी हमारा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का प्रिंसिपल है, जो कि हमें फ्लूइड्स के बारे में बताता है कि अगर एक फ्लूइड की जो वेलोसिटी है, है ना, अगर इंक्रीज़ करनी हो, है ना, तो उसके जो प्रेशर Lowering of fluid pressure in region where the flow of velocity is increase. Pressure को कम करेंगे एक तरफ से, है ना, तो उसकी वेलोसिटी इंक्रीज हो जाती है, है ना। ऐसे इसको आप इस एग्जांपल से देख सकते हो। अगर आपने कभी देखा होगा, अगर एक पाइप को अगर आप क्या करते हो, मुंह लगा के, है ना, उसकी हवा सकिन करते हो, है ना, उसको इस तरफ से हवा अगर आप खींचोगे तो आप क्या करोगे, यहाँ का प्रेशर कम कर देते हो और यहाँ से पानी फिर आ जाता है ना। और जो हमारी मोटर्स होती हैं घरों में, वो भी इसी प्रिंसिपल, बर्नौली प्रिंसिपल की थ्योरी पे ही काम करती हैं। वो क्या करती हैं, पाइप्स का प्रेशर कम कर देती हैं, जिसकी वजह से पानी ऊपर की तरफ खींच के आ जाता है। अभी प्रेशर को मेज़र करने के लिए बारोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। Barometer are measure instrument use to measure the pressure of atmosphere. Atmosphere का प्रेशर नापने के लिए हम बारोमीटर का इस्तेमाल करते हैं और ये मेट्रोलॉजिस्ट का इस्तेमाल करते हैं फोरकास्ट करने के लिए, अनुमान लगाने के लिए शॉर्ट टर्म वेदर कंडीशंस के, ठीक है, कि हमारी जो शॉर्ट टर्म वेदर कंडीशंस हैं वो कैसी हैं। If the atmospheric pressure falls, अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाता है, इसका मतलब होता है कि तूफान या बारिश होगी, है ना। तो बारोमीटर और इसमें जो work differently to measure two type of barometer होते हैं, है ना। एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापने के लिए मरकरी बारोमीटर, मरकरी बारोमीटर क्या है, this weather instrument invented by Torricelli 1643 में। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। अब हम ग्रेविटेशन के बारे में पढ़ेंगे। देखिए दोस्तों, ग्रेविटी भी हमारा एक अच्छा कॉन्सेप्ट है। हम जल्द से जल्द सिलेबस कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, लेकिन हम कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ेंगे। आपको सारे टॉपिक अच्छे से देखने हैं। ग्रेविटेशन की डेफिनेशन क्या होती है? डेफिनेशन है कि gravity is the universal attractive force that acts between all the objects. Gravitation क्या है? ग्रेविटी यूनिवर्सल अट्रैक्टिव फोर्स है जो कि ऑब्जेक्ट्स के बीच में लगती है, उनके मास के बीच में, है ना। हम भी, आपको भी पता है कि हम धरती के साथ कैसे जुड़े हुए हैं, ग्रेविटी की वजह से जुड़े हुए हैं, है ना। ये अगर ये धरती है तो हम इसके साथ ग्रेविटी जो है हमें पकड़ के रखी हुई है, तभी हम इसके साथ चिपके हुए हैं। तो more mass means more force, जितनी ज़्यादा मास होगा उतनी ज़्यादा ग्रेविटी उसको खींच के रखेगी अपने साथ। More distance means less force, जितना हम धरती के दूर जाएंगे, है ना, अगर दूर जाएंगे उतनी जो ग्रेविटेशन कम हो जाती है, ग्रेविटेशन क्या हो जाती है, कम हो जाती है जितना हम दूर जाते हैं। The motion of the moon around the earth is due to centripetal force, और जो मून की जो मोशन है हमारे अर्थ के इर्द गिर्द, वो किस फोर्स की वजह से है? सेंट्रिपेटल फोर्स की वजह से होती है। सेंट्रिपेटल फोर्स क्या होती है दोस्तों? देखिए, जब कोई ऑब्जेक्ट क्या है, आपने देखा होगा जब हम गोल गोल घूमते हैं, है ना, मोड़ काटते हैं कहीं पे, जब गाड़ी चलाते समय, तो क्या है, एक फोर्स जो होती है जो हमें अंदर की तरफ खींच रही होती है, उस फोर्स को सेंट्रिपेटल फोर्स बोलते हैं। वही सेंट्रिपेटल फोर्स की वजह से जो मून है वो हमारे धरती के इर्द गिर्द घूमता है। The force that cause the acceleration and keeps body moving along the circular path, और इसकी वजह से हम गोल गोल सर्कुलर पाथ में घूमते हैं, है ना। अगर आप कहीं गाड़ी में बैठे हो, बस में, तो आपको आपने देखा होगा जब गाड़ी मुड़ती है तो क्या होता है, आपको एक फोर्स होती है जो अंदर की तरफ खींच रही होती है, उसको सेंट्रिपेटल फोर्स बोलते हैं। और इसकी वजह से ही मून धरती के इर्द गिर्द घूम रहा है और धरती सन के इर्द गिर्द घूम रही है, है ना, और डिस्टेंस आर रेडियस के वजह से, ठीक है। चलिए दोस्तों अब आगे देखते हैं ग्रेविटेशन के बारे में। जो मैंने आपको बताया क्या होता है ग्रेविटेशन, फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन होता है कि जब दो ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे को अपनी तरफ खींचते हैं सर्टन डिस्टेंस से, इसके बीच में सर्टन डिस्टेंस होता है, ठीक है। और फोर्स क्या होती है, उसको मास, है ना, दो मास के मल्टीप्लिकेशन और अपॉन डी का स्क्वायर, जो डिस्टेंस होता है उसका स्क्वायर होता है, और ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट होता है। बल्कि force is directly, force of gravitation is directly proportional to product of mass of the object divided by distance between them. Okay, तो ये होता है यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। क्या कहता है, वही जो मैंने अभी आपको बताया पीछे कि every object in the universe attract every other object, her object दूसरे ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींचता है, तो which is proportional to the product of their masses, जो कि प्रोपोर्शनल होता है product of their masses and inversely proportional to the square of distance between them. जो वही जो मैंने आपको बताया क्या होता है, force of gravitation is directly proportional to product of their mass and inversely proportional to the distance, square of distance between them. ऐसा होता है। जब ये प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हट जाता है तो क्या हो जाता है, ये इक्वल्स टू और जी कांस्टेंट आ जाता है और एम एम अपॉन डी का स्क्वायर हो जाता है। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। आ, वही जो मैंने आपको अभी बताया, इसके ऐसे यूनिट क्या होते हैं, newton metre K G square, K G का माइनस टू होता है। क्यों, देखिए अभी फोर्स ऑफ ग्रेविटी, फोर्स के यूनिट क्या होते हैं, न्यूटन होते हैं, और जो ग्रेविटी है, है ना, वो हमारा as a unit of force act करती है।
चलिए दोस्तों, अभी जो ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है इसके वैल्यू, इसकी वैल्यू होती है six point six seven three ten raise to power, ये टेन माइनस इलेवन नहीं है दोस्तों, ten raise to power minus eleven है, ठीक है, ध्यान रखना इसका। ओके दोस्तों, अभी हम क्या है कि एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ग्रेविटेशन में वो है कि as the radius of earth increase, देखिए हम सबको मालूम है कि हमारी धरती कैसी है, ऐसी है, ठीक है, थोड़ी ओवल है। तो क्या बोला है कि from the poles to the equator the value of G becomes greater. जब हम क्या जाते हैं, पोल्स से इक्वेटर की तरफ जाते हैं, है ना, तो क्या होती है हमारी जो ग्रेविटी है वो बढ़ जाती है। और जब हम कहाँ की तरफ आते हैं, जब हम उल्टा हो जाते, रेडियस ऑफ अर्थ इंक्रीज, देखिए जब हमारी, हम यहाँ पे पोल पे खड़े होंगे तो हमारी जो ग्रेविटी होगी वो क्या होगी, ज़्यादा होगी। और फिर जब हम यहाँ पे पहुँचेंगे, ठीक है, तब हमारी ग्रेविटी कम हो जाएगी, क्योंकि रेडियस जो होगा वो बढ़ जाता है, क्योंकि हमारी जो धरती है वो कैसी है, ओवल है, हम सबको मालूम है। चलिए दोस्तों, यही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था। और भी कुछ फिनोमिना होता है ग्रेविटेशन की वजह से, force that binds us to the earth, वही मैंने आपको बताया कि ये हमें धरती के साथ चिपकाए रखती है। The motion of moon around the earth, और अर्थ के इर्द गिर्द मून घूमता है। ठीक है दोस्तों, अब फ्री फॉल के बारे में पढ़ेंगे। What is free fall? Free fall क्या होता है? जब ऑब्जेक्ट अर्थ के ऊपर फॉल करता है, जब ऑब्जेक्ट अर्थ के ऊपर फॉल करेगा किसी एक्सेलरेशन के साथ गिरेगा। अब एक्सेलरेशन किसकी वजह से होती है? ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से होती है। और इसी एक्सेलरेशन को, acceleration due to gravitation force को हम ग्रेविटी बोलते हैं, और acceleration, acceleration due to gravity भी बोलते हैं। अभी इसको जी के साथ डिनोट किया जाता है, है ना, जी के साथ डिनोट किया जाता है, और उसके यूनिट भी एक्सेलरेशन के जैसे ही होते हैं, मीटर पर सेकंड, क्योंकि ये ग्रेविटी की वजह से होती है। और ग्रेविटी की जो ये एक्सेलरेशन होती है वो होती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। क्या होती है इसकी वैल्यू? 9.8 मीटर अपॉन सेकंड का स्क्वायर ये होती है। ठीक है दोस्तों, फ्री फॉल, फ्री फॉल क्या, एक ऑब्जेक्ट गिर रहा है धरती की तरफ with the help of gravity. अब मास और वेट के बीच में डिफरेंस पता करेंगे, ये भी बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। देखिए मास और वेट दोनों एक चीज़ नहीं होती। क्यों नहीं होती? देखिए मास क्या है, of an object ये एक फंडामेंटल प्रॉपर्टी है। फंडामेंटल प्रॉपर्टी वो प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिनको हम चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। और numeric measure of its inertia, ये न्यूमेरिक मेजर होता है इनर्शिया का, मतलब कि वो मूव हो रहा है नहीं हो रहा है, उसका मास क्या है सेम रहता है। अमाउंट ऑफ मैटर, कितना मैटर है एक ऑब्जेक्ट में, ठीक है, उसको कहते हैं मास। क्या amount of matter in, in the object, उसको बोलते हैं मास। और वेट क्या चीज़ है, वेट होती है, weight of an object is defined as force of gravity on object. Force of gravity on object, जो फोर्स एक्ट हो रही है, ठीक है, ड्यू टू ग्रेविटी ऑब्जेक्ट के ऊपर, ठीक है, उसको बोलते हैं। और वेट होता है एम जी के बराबर। Since weight is the force, क्योंकि वेट क्या है, फोर्स है, तो ऐसे यूनिट क्या होते हैं इसके, न्यूटन होते हैं। क्या होते हैं ऐसे यूनिट इसके, न्यूटन होते हैं। और it is a force act upon an mass due to gravity, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। और इसके यूनिट केजी मीटर सेकंड होते हैं। ओ, ओके, ये हो गया। चलिए दोस्तों अभी हम पढ़ेंगे कि मून के ऊपर हमारा जो वेट है वो कैसे एक्ट होता है। देखिए हमारी धरती और मून के बीच में क्या है कि जो मून है उसकी जो ग्रेविटी है, क्या पहले हम पढ़ लेते हैं इसको। The weight of an object on the moon is the force with which the moon attracts that object. पहले तो वेट के बारे में मैंने आपको अब पीछे क्या बताया कि वेट क्या होता है। वेट होता है कि मास और ग्रेविटी का मल्टीप्लाई, मतलब कि gravitational force acting upon an mass, ठीक है। तो इसको फोर्स भी बोल सकते हैं और डब्ल्यू के साथ हम इसको डिनोट करते हैं, है ना। तो अब मास तो हर जगह सेम रहता है, लेकिन mass of the moon is less than the earth. अब अर्थ की आ, से कंपेयर करें तो मून का मास कम है, क्योंकि मून एक्सर्ट और इसकी वजह से मून के पास क्या है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी कम है, उसकी वजह से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होती है। और weight of an object on the moon और weight of an object on the moon जो होगा वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा as compare to weight of an object equals to on earth. कितना कम हो जाएगा वो, वो हो जाएगा zero point one six five three D one by six. इतना लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको क्या करना है, जो वेट ये लर्न करना है कि जितना आपको मून के ऊपर कितना वेट हो जाएगा, ये मैं आपको यहाँ से ये, ठीक है, ये इतना लर्न करना है। क्या है कि वन बाई सिक्स हो जाएगा जितना वेट उसका अर्थ के ऊपर होगा, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट का कितना वेट कम हो जाता है जब वो मून के ऊपर चल जाता है, वन बाई सिक्स। बस इतना सा लर्न करना है आपको। अब थ्रस्ट और प्रेशर के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, अच्छा मून के बारे में पढ़ा हम, ओके, और अगर इनको रीड भी करना साथ साथ में आपको मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, इतने लिखने लिखोगे तो ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी, इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखने होते हैं सिर्फ, ठीक है। थ्रस्ट और प्रेशर के बारे में बता रहा हूँ। थ्रस्ट और प्रेशर क्या होता है देखिए, अभी the force acting on an object, अगर एक ऑब्जेक्ट के ऊपर परपेंडिकुलर फोर्स लग रही है, है ना, उसके उसको थ्रस्ट बोलते हैं। जब क्या लग रही है, परपेंडिकुलर फोर्स लग रही है, उसको थ्रस्ट बोलते हैं, ठीक है। When we stand on a loose sand, जब हम सैंड के ऊपर खड़े होते हैं, the force that is the weight of your body, जो हमारी, जो फोर्स हमारी बॉडी का वेट होती है वो area equals to area of your feet, और उसका कितना एरिया में वो आ रही होती है, वो जितने हमारे फीट हैं उतने एरिया में आ रही होती हैं। लेकिन जब हम लेट जाते हैं तो सेम सरफेस, वही जो सरफेस जो होती है वो हमारी पूरी होल बॉडी में आ जाती है, ठीक है, which is longer than the area of your feet, और वो हमारे फीट से थोड़ी ज़्यादा होती है। Thus the effort of the force on the same magnitude, और जो हमारे एफर्ट होते हैं वो क्या होते हैं, कम हो जाते हैं, ठीक है। The thrust depend on the area, और थ्रस्ट किसके ऊपर डिपेंड करती है, area. Effect of thrust on sand is larger while standing while lying. तो जब हम खड़े रहेंगे तो उसके जो थ्रस्ट होगी वो क्या हो गई, ज़्यादा होगी ऑन सैंड, बल्कि जब हम लेटे होंगे तो वो थ्रस्ट कम हो जाएंगी वाइल लाइंग, ठीक है, लाइंग झूठ नहीं, लेट के, ठीक है। जब हम लेटे होंगे तो हमारा फोर्स कम लगेगी एरिया के हिसाब से। तो एरिया के हिसाब से थ्रस्ट डिपेंड करती है। Thrust on unit area is called pressure. Thrust unit area में जो लगे वो क्या, उसको क्या बोलते हैं, प्रेशर। समझ में आया, ठीक है। वेट, किस चीज़ का वेट किसी एरिया में लगेगा उसको थ्रस्ट बोलते हैं, यूनिट एरिया में उसको pressure. Okay, the thrust on the unit area pressure बोलते हैं। न्यूटन मीटर स्क्वायर उसका आंसर है, वो होते हैं unit newton metre square. Okay, the same force acting on smaller area, come force में एक्सर्ट करेगा, लार्जर प्रेशर होगा, smaller pressure on larger area. Pressure measurement, the measurement of pressure may take place. तो ये अलग अलग होता है। इतनी सी थी ये आज की वीडियो, I hope आपको अच्छी लगी होगी। इसके क्वेश्चंस मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा। Thank you, stay tuned. अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।